ओ घर घर तिरंगा आज भी से है और CRPF का कैंपस है तो मैं तिरंगा पर कुस्पक्ति आप उनों को सुना रहा हूँ जो नहीं यह इसलिए पूरा याद नहीं है आजादी अमरित संघर्षों का पहचान तिरंगा है हर हिंदुस्तानी का आन बान वसान तिरंगा है आजादी अम्रित संघर्सों का पहचान तिरंगा है हर हिंदुस्तानी का आनबान वसान तिरंगा है और लहु बहा वतन आजाद कराने वाले अमर सहीदी बीरों का बल्दान तिरंगा है या बात है बात बात बढ़िया बात बात हमर सहीदी बीरों का बलिदान तिरंगा है बीर सबूतों की धर्ती निस कलंक बलिदानी है हसकर फांसी चड़ने वाले पानी दारों का पानी है आजादी अक्षुर रखने का संकल्प सदा ही साथ रहे आजादी के परवानों की अंतिम यही निसानी है कि सूरत चांट के रहने तक तिरंगा प्यारा फहराएगा पिकास के अंतिन छोर आसमान तक जाएगा आतंक बाद अलगाओ बाद नकसल बाद मिटा करके अनेकता में एकता का पर्चम सदा पहराएगा बहुत बढ़िया बाबा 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 जंडा मेरा कगन लहराएगे हावा में फहराएगे ये भारत मा किसान है जिसके चाया में समाय हिंदूस्ता के सरिया रंग उमन का प्रतीक है सफेद सिखाता सच्चाई चक्र हमेशा चलता रहता विकास पथ पर अंगडाई हरा रंग है हरी क्रांति से खेतों की हरी आली जंडा मेरा गगन लहराएगे हावा में फहराएगे ये भारत मा किसान है जिसके चाया में समाय हिंदूस्ता के सिखाता हिंद जवानों सिखा मुसलमानों जंडा जुकने ना पाएगे हर सरहद पर खोपो इतना तुसमन देख दहसत खाये ये उन तीरों की धर्ती जिसने कुंत रंग दी वरदी जंडा मेरा गगन लहराएगे हावा में फहराएगे ये भारत मा किसान है जिसके चाया में समाय हिंदूस्ता भावाव वाह वाह बहुर बहुत भाइबार, ऐखर वक्तियां अप लों के लिए, हाँ, अबियत के लोगई स्पाइब पर кажется, कि किनी हाथों में जिंदगी की किताब मत देना हूँ, किनी हाथों में जिंदगी की किताब मत देना हर किसी को अपने घर का हिसाब मत देना और सलीके से जिन्दगी जीने की तमन्न हो तो बेवज़े बेटे को मालिक का खिताब मत देना क्या बात है बहुत बढ़िया बापा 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 बेवज़े बेटे को मालिक का खिताब मत देना और धर्म के धंधा बाजों को आस्था का हाथ मत देना और बातों बातों में जुबा कट जाने वाली बात मत देना और सर उठा कर सम्मान से चलने की चाहत हो तो मानोता मात्रभूम के दगा बाजों का साथ मत देना वाँ बाज जिन्दा बाज जिन्दा बाज अंतिम चारप्तिया हैं कि अधेरा समझ कर बुरे कामों को अंजाम मत देना दिन के उजाले में दिखावे का पैगाम मत देना कश्टों को छेल जाना घर पर तसली के साथ घैर हाथों में जिंदगी की साम मत देना मा धर्ती की रंगा अब मैं उस मा पर अगर टाइम हो तो पांच मिनट में एक करता कहलू तिस मा ने सब को पैदा किया है हाँ स्वागत है मा पर एक करता सुलीजिए इसके बाद बहुत अच्छी कविता है मा वाली हम देश में तमाम किर्तियों मुर्तियों को मा कहते है समस्थ्याओं का निराकरण भी उनके सानिध्य में पूछते है पर जर्म देने वाली मा के समान कोई हो नहीं सकती नो मा पेट में और कोई हो नहीं सकती मा बच्चे के लिए जिन्दगी दाव पर लगाती है पालन पोसण में फरिस्ता बन जाती है नजर न लगे लाल को काला टीका लगाती है उठना बैठना चलना बोलना सिखाती है मा जैसा अब तक कोई हुआ नहीं मा जैसा अब तक कोई हुआ नहीं और मा की ममता से बड़ी कोई दुआ नहीं और इस सृष्ट के त्रिदेव भी मा के दूला रहे हैं और परिच्छ शत्य उन्सया से हा रिया है मां बच्चे को खुन से पाली है चरह सियाफ deepest वे बन जाती काली है मां इस स्रिष्ट का अनुखर्ण रचनाकार है और मां है तो बच्चे का हरस अपना साथ है मां अमबा जग्तंमा मां काली है मा भोजन की थाली दूज की प्याली है मा सागर सा संभाव अटल निश्चल है मा मनो योग से अपने चमन कमाली है आगे चार पक्तियां मा पृथिवी से भी भारी है मा की सोभा जगत से न्यारी है और मा का आचल आसमा से बड़ा है मां वहां भी बड़ी है जहां इस तोर खड़ा है मां वहां भी बड़ी है जहां इस तोर खड़ा है मां कासी है काबा है तिर्थों में पूरी है जीवन की धूरी है मां नईया है क्योईया है किनारा है मां नहीं तो बच्चा बे सहारा है और मां है तो किसी पूजा का कोई फल नहीं होता जिसकी माँ जिंडा में सब को पढ़ान करता है माँ है किसी पूजा का कोई फल नहीं होता और माँ के बाइर का धोन गंगा जल नहीं होता माँ बच्चे के लिए जान पर खेल जाती है और उसके एक मुस्कान पर सारे कष्टों को भेल जाती है अंतिम चार पक्तिया आपके बाद अपना काम मा बेटी के बिदाई में तूट जाती है बेटी जब मा के दावन से छूट जाती है मा चिंदजी भर घर का बोल धो जाती है और अंति समय में आशिरबात चिंदजी भर में हो जाती है क्या बाद है बाद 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 बाद